और अब खबरें विस्तार से। नागपुर में होने वाले शीत सत्र अधिवेशन को लेकर पहले से ही संदेह व्यक्त किया जा रहा था, क्योंकि अधिवेशन की तैयारियां कुछ भी नहीं की जा रही थी। आखिरकार गुरुवार को कैबिनेट की बैठक में शीत सत्र अधिवेशन मुंबई में ही लेने की घोषणा की गई। इस फैसले से विदर्भवादियों ने नाराजगी व्यक्त की है। सरकार के इस फैसले को नागपुर करार का सीधा तौर पर उल्लंघन माना जा रहा है।
विदर्भवादियों ने राज्य सरकार के इस फैसले का कड़ा विरोध करते हुए कहा है कि यह सरकार नागपुर करार का उल्लंघन कर रही है। कोरोना काल में भले ही शीत सत्र मुंबई में आयोजित किया गया हो, लेकिन अब कोरोना का संकट भी खत्म सा हो गया है। सारी राजनीतिक गतिविधियां चालू है, नेता ही भीड़ कर रहे हैं, बाजार खुल गया है, सारी एक्टिविटी शुरू हो गई है। एक दिसंबर से स्कूल तक खुलने वाले हैं। ऐसे में केवल शीत सत्र को मुंबई में शिफ्ट कर देना विदर्भ के साथ घोर अन्याय है। यहाँ के जनप्रतिनिधि, संगठन, नागरिक शीत सत्र के दौरान अपनी बातें मांगे सरकार के समक्ष मोर्चा रैलियों के माध्यम से रखते हैं। उल्लेखनीय है कि 7 दिसंबर से नागपुर में शीत सत्र प्रस्तावित था, लेकिन कोई तैयारी नजर नहीं आ रही थी। अब मुंबई में 22 से 28 दिसंबर तक सत्र आयोजित करने का निर्णय लेने की जानकारी है। नागपुर में शीत सत्र होने से विदर्भ के मुद्दों पर चर्चा होनी है, विकास को लेकर निर्णय लिए जाते हैं। लोग अपनी समस्याओं को सीधे तौर पर सरकार तक मोर्चे और आंदोलन के माध्यम से पहुंचा पाते हैं, लेकिन सरकार ने मुंबई में अधिवेशन का निर्णय लेकर नागपुर का अधिकार छीना है।